हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म Angreji Academy पे। दोस्तों आज का हमारा जो सेशन होगा वो fix preposition का होगा। देखिए टीचर्स की जो एग्ज़ाम है, यानी कि कोई भी एग्ज़ाम होती है उसमें preposition से रिलेटेड दो या तीन क्वेश्चंस डेफिनेटली आपकी एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आज का हमारा जो फोकस है वो REET exam, second grade exam, first grade exam, इनमें पूछी जाने वाली जो fix preposition है, स्पेशली competitive exams में fix prepositions पूछते हैं, because जो हमारी पीछे के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं उनमें ऑलमोस्ट क्वेश्चंस वो हैं fix preposition से रिलेटेड आए हुए हैं। तो देखिए हमारा जो आज का सेशन में मेन फोकस रहेगा वो reet में पूछे जाने वाली, सेकंड ग्रेड में पूछे जाने वाली, फर्स्ट ग्रेड में पूछे जाने वाली fix prepositions हैं। ये सेशन हम वन टू वन जो एग्जाम्स में आए हुए हैं उनको समझाएंगे, उनको आपको बताएंगे, उनके साथ में और भी काफ़ी सारी चीज़ें आपको बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, the environment in this school is conducive blank learning. देखिए सबसे पहले आपको बता दूं कि ये आरपीएससी का जो फर्स्ट ग्रेड एग्जाम था 2022, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, यहाँ पे the environment in this school is conducive. देखिए ये कंड्यूसिव वर्ड जो है वो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि this is an adjective, ये एक एडजेक्टिव है, कंड्यूसिव वर्ड है। अब इसका मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ का फेवरेबल होना। फेवरेबल का मतलब क्या हो गया भाई, अनुकूल होना, किसी भी चीज़ के अनुकूल होना, उसके फेवर में होना, उसके फेवरेबल में होना, ठीक है। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है preposition कौन सी है, तो इसमें देखिए दोस्तों यहाँ कंड्यूसिव के साथ में टू preposition का यूज किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन कैसे होगा, the environment in this school is conducive to learning. क्या हो गया इसमें, टू लर्निंग, यानी कि इस स्कूल का वातावरण है वो लर्निंग के अनुकूल है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ गया, टू आ गया। और भी काफ़ी सारे वर्ड्स जो हैं वो फिक्स हैं, देखिए जैसे कि लॉयल टू आता है, ठीक है, ट्रू टू आता है, कॉन्ट्ररी टू आता है, कंपेयर टू आता है, सीनियर टू आता है, जूनियर टू आता है, ठीक है। तो इस तरह से ये पूछे जाने वाले टू के preposition जो है फिक्स हैं, इसके साथ में जो वर्ड्स हैं उनके साथ में fix preposition वाले वर्ड है, ठीक है। तो ये वाला आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका आता है रीना इज डिजायरियस। देखिए डिजायरियस क्या होता है, कोई भी चीज़ का इच्छुक होना। क्या होता है भाई डिजायरियस, ये भी एक एडजेक्टिव वर्ड है। विजिटिंग स्विट्जरलैंड, ये भी आरपीएससी का फर्स्ट ग्रेड 2022 में पूछा गया है। तो रीना इज डिजायरियस, इसके साथ में आपका क्या आएगा, ऑफ आएगा, ठीक है। Reena is desirous of visiting Switzerland, Switzerland का विजिट करने की वह इच्छुक है। दोस्तों याद रखना जब भी ब्लैंक के, यानी कि ब्लैंक ना होकर यहाँ कोई भी preposition होती है तो उसके आगे वाला जो वर्ड होता है वो आईएनजी फॉर्म में आएगा।
यानी कि आईएनजी फॉर्म का मतलब ये हो गया कि वह नाउन होगा, और नाउन होगा तो अगर वर्ब आती है तो वो आईएनजी फॉर्म में आएगी, और वह वर्ब क्या कहलाएगी, जीरंड कहलाएगी। ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो डिजायरस के साथ में क्या आ गया भाई, ऑफ आ गया। इसके साथ में आप और भी काफ़ी सारे वर्ड्स यूज कर सकते हो, जैसे कि अक्यूज ऑफ है, बिवेयर ऑफ है, बोस्ट ऑफ है, कंसिस्ट ऑफ है, डिस्पोज ऑफ है। डिस्पोज का मतलब होता है छुटकारा पाना, ठीक है। गेट रिड ऑफ का मतलब भी होता है छुटकारा पाना, ऑफ आएगा इसके साथ में। डिवॉइड ऑफ है, प्राउड ऑफ है, फोंड ऑफ है। फोंड ऑफ का मतलब होता है शौकीन होना, जैसे कि I am fond of sweets, मैं मिठाइयों का शौकीन हूँ। Divyanshu is fond of, uh, playing, वह खेलने का शौकीन है। तो दीज वर्ड्स आर ये फिक्स हैं और इनके साथ में ऑफ preposition है उसका यूज किया जाता है। ओके, तो ये याद रखना, ये वाले भी आपसे पूछी गई है। नेक्स्ट आती है the strike has been called off. The strike has been called off, यहाँ पे सी इसके अंदर ऑप्शन में आ जाएगा। ये एक फ्रेजल वर्ब है, याद रखना। कई बार क्या होता है आपके एग्जाम में फ्रेजल वर्ब भी आपको दे देते हैं। कॉल्ड ऑफ का मतलब होता है कैंसिल करना। कॉल्ड ऑफ का मतलब क्या हो गया, C A N C E L L, ठीक है। कैंसिल का मतलब ये क्या हो गया, स्ट्राइक जो थी कैंसिल कर दी गई, तो यहाँ पे ओ डब्ल्यू एफ बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेज है ये भी। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the chairperson brushed blank my suggestion. देखिए दोस्तों यहाँ पे भी ये ब्रश्ड जो है इसके साथ में क्या आएगा, असाइड आएगा। ओके, इसका मतलब क्या होता है, इग्नोर करना, I G N O R, ignore करना, यानी कि कोई भी चीज़ की अनदेखी करना। आप कोई भी चीज़ की अनदेखी करते हो, जैसे कि एक और है सेट असाइड। सेट असाइड का मतलब क्या होता है, पैसे बचा के रखना, यानी कि सेट के साथ में असाइड लग गया तो उसका मतलब होता है पैसे बचा के रखना। और यहाँ पे एक होता है पुट असाइड, पुट असाइड और brushed aside, brush aside, put aside, इन दोनों का मतलब होता है इग्नोर करना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछी गई है और पूछी जाएगी आपके एग्जाम में। नेक्स्ट आपका आता है स्पीड इज, यहाँ पे देखिए ये जो है of essence, speed is of essence, इसका मतलब होता है नेसेसरी। ऑफ एसेंस का मतलब क्या हो गया, नेसेसरी। यहाँ पे क्या आ गया, ऑफ आ गया, यानी कि गति है हर चीज़ में ज़रूरी होती है, तो यहाँ पे ऑफ एसेंस ये भी एक फ्रेज है। ओके, नेक्स्ट आता है आपका इंडिया एंड पाकिस्तान क्वारल। दोस्तों ये बहुत बार पूछी गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है। India and Pakistan quarrel blank the matter of Kashmir. किसी भी चीज़, मान लो ये दो बच्चे हैं, ठीक है, ये दो बच्चे हैं, एक का नाम अंशुल है, एक का नाम दिव्यांश है, और यहाँ पे एक, एक टॉय है, खिलौना है, ओके, और ये दोनों इसके लिए क्या कर रहे हैं, झगड़ रहे हैं। तो झगड़ रहे हैं तो किसी चीज़ के ऊपर अगर कोई झगड़ता है ओवर का यूज करेंगे, ठीक है। तो इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान है वो कश्मीर का जो मैटर होता है, कश्मीर है, उसके ऊपर झगड़ते हैं, तो यहाँ पे ओवर का यूज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये इस शॉर्ट सेशन के अंदर आपको कैसा लगा हमें आप बताओगे। ऐसे ही वीडियोस और देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना है। Thanks for watching it.